बच्चों, आज एक मैं आपको कहानी वाले की कहानी सुनाओंगी। एक था कहानी वाला, उसके पिटारे में खूब सारी कहानिया थी। मजेदार कहानिया, चटपटी कहानिया, लुभावनी कहानिया, शिक्षाप्रत कहानिया, सहासी कहानिया, मनोरंजक कहानिया, जादुई कहानिया, यू समझिये कि हर बात पर अपने पिटारे से वो एक कहानी निकाल लाता. कभी महले में कहानी सुनाता तो कभी गलियों में कभी घर के अंदर सुनाता तो कभी खुले हुए खेतों में बच्चे हो या बुड़े, नौजवान हो या यूपती हर कोई उसकी कहानिया सुनने को आतुर रहते या तो उसकी कहानिया अनूखी थी या फिर उसके अवाज में कोई जादू था धीरे धीरे उसकी कहानियों की चर्चा दूर दूर तक पहुँचने लगी ये खबर राज्य के महराजा दिराज राजा भानोर तक भी पहुँची फिर क्या था उसने अपने सेनापती को आदेश दिया कि कहानी वाले को तुरन पेश किया जाए कहानी वाला एक बगीचे में बच्चों को कहानी सुना रहा था सेनापती के आदेश पर कहानी वाले को चार सिपाहियों ने आघेरा और उसे ले पहुँचे राज महल वहाँ पर दर्बार लगा हुआ था सभी सभासत बैठे हुए थे महल पहुचकर वैसे ही कहानी वाला स्तब्ध था उस पर जिस तरह उसे पकड़ कर लाया गया था उससे वो डरा हुआ भी था तभी राजा ने हुकम फरमाया एक कहानी वाले तुमारा बड़ा नाम सुना है हम तुमसे आसमान में रहने वाले राजा की कहानी सुनना चाहते हैं हर समय हर मौके पर कहानी सुनाने वाले उस कहानी वाले को उस समय पर कोई कहानी न सुजी बहुत सोचकर उसने कहना शुरू किया एक एक था राजा सारी सभासत उसकी और बड़ी आस से देखने लगे वो सब भी उसकी कहानी सुनना चाहते थे आखिर वो इतना मशूर जो था पर ये क्या? एक था राजा के आगे उसके मुख से कोई शब्दी नहीं निकल रहे थे उसने बहुत सोचा बहुत सोचा पर उसे कोई भी कहानी नहीं सूज रही थी राजा ने अपनी कड़कती आवाज में कहा आगे सुनाओ कहानी वाला चुप उसने बोलने के लिए एक बाद फिर हिम्मत करके मुँख खोला तो बस एक था राजा के अलावा कुछ नहीं निकला बाकी सभासद हसने लगे पर तब तक राजा का गुसा सात्वे आसमान पर पहुँच चुका था पहली बार किसी ने उसकी आग्या का उलंगन किया था रौपदार आवाज में उसने कहा ए कहानी वाले तुमने मेरी आग्या का पालन नहीं किया है और इसलिए मैं तुम्हें आजीवन कारावास की सजा सुनाता हूँ सैनिको ले जाओ और इसे कर दो बन काराग्रह में मेरी आग्या ना मानने पर क्या नतीजा होता है यह इसे भी समझ जाए और सारी प्रजा को भी सभी लोग हैरान थे कहानी वाला भी परिशाद उसे समझी नहीं आ रहा था कि उसके मूँ से शब्द क्यूं नहीं निकले सैनिको ने उसे तुरंट पकड़ कर काराग्रह में डाल दिया उधर जब बच्चू को पता चला कि कहानी वाले को राजा ने उम्रकैत की सजा सुना दी है तो वो बहुत बिचलित हुए सब जानते थे कि राजा बड़ा ही गुसेल है पर हिम्मत करके वो सब इकत्रित हुए और पहुंचे राजा के द्वार इतने सारे लोग एक साथ आये देखकर पहले तो राजा घबरा गया और गुसे में सैनिकों को सबको पकड़ने का हुकम देने ही वाला था कि राणी ने उसे रोकते हुए कहा राजन ये सब तो छोटे छोटे बच्चे हैं शायद आपसे कुछ कहना चाहते हैं या फिर कोई छोटी मोटे वस्तु मांगने आये होंगे आप उनकी बात सुन क्यों नहीं लेते राणी की बात राजन कभी नहीं टाला करता था वो बच्चों से मिलने को तयार हो गया एक बाप फिर दरबार बुलाया गया राजन बच्चों से कहा बोलो प्यारे बच्चों तो मुझसे क्या चाहते हो यहां क्यूं आए हो एक लड़के नहिम्मत करके कहा महराज हम आपके सामने एक विंती लेकर आए हैं हम सब चाहते हैं कि कहानी वाले को छोड़ दिया जाए पीछे खड़े सभी बच्चे भी चिल्लाने लगे कहानी वाले को छोड़ दिया जाए कहानी वाले को छोड़ दिया जाए वरना हम सब खाना पीना बंद कर देंगे राजा ने बात समालते हुए कहा चलो ऐसा करते हैं आप में से चार पांच बच्चे मेरे साथ आओ और हम सब कारग्रह में चलते हैं यदि कहानी वाला हमें एक कहानी सुना देगा तो उसे छोड़ दिया जाएगा वरना मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा अब राजा और पांच बच्चे कारग्रह में पहुंचे आगे आगे राजा और बच्चे पीछे पीछे राजा सोच रहा था कि और कहदियों की तरह कहानी वाला भी दुखी दुखी बैठा होगा पर ये क्या? कहानी वाला तो वहाँ भी कहानी सुना रहा था और सभी कैदि उसे ध्यान से सुन रहे थे कहानी वाला कह रहा था विपासा नामक उस कटपुतली से कटपुतली वाले ने कहा आज से तुम सिर्फ मेरे लिए ही निर्ट्य करोगी और उसे एक कमरे में बंद कर दिया उसे खाने, पीने, पहनने के लिए महंगी से महंगी वस्तू उपलब्थ थी पर ना जाने क्यूं इतना सुन्दर निर्ट्य करने वाली विपासा दुखी रहने लगी वो खड़ी तो होती, हाथ पैर भी चलाती पर उसके निर्ट्य से भाव चला गया था जब कटपुतली वाले ने देखा क्या वो निर्ट्य नहीं कर पा रही है तो उसने उसे छोड़ दिया बाहर निकलते ही जैसे ही विपासा ने सुन्दर जर्ना देखा लाल पीले नीले हरे फूल देखे और हरे हरे पेड देखे उसके हाथ पैर एक बार फिर थिर रखने लगे कटपुतली वाले की नजर उस पर पड़ी और वो समझ गया कि विपासा उसके बंद कमरे में नित्य क्यूं नहीं कर पा रही थी उसने फिर कभी उसके पाउं में बेडियां नहीं डाली सभी कैदी तालियां बजाने लगे राजा भी मंत्र मुग्द हो उसकी कहानी सुन रहा था और उसकी आवास का जादू महसूस कर रहा था वो भी समझ गया कि कहानी वाला तो स्वच्छंद व्यक्ती है वो दर्बार में कहानी नहीं सुना सकता उसकी कहानी सुननी है तो उसे कहानी वाले के पास जाना पड़ेगा राजा ने तुरन कहानी वाले को छोड़ दिया उसके रिया होते ही बच्चों और बड़ों ने उसे घेर लिया, सब उसे कहानी सुनाने की जित करने लगे, कहानी वाले ने अपना पिटारा एक बार फिर खोला और अपनी जादूई अवाज में शुरू कर दी कहानी, एक था राजा, वो आस्मान में रहता था, जब कहानी ख